नमो नमः प्रिय छात्राः, अद्य वयं बकस्य प्रतीकारः इत्यस्य पाठस्य अन्तिमानुच्छेदस्य संस्कृतभाषायां वाचनं हिन्दीभाषायां चानुवादं करिष्यामः। बच्चों, हमने यहाँ तक पढ़ा था कि बकस्य निमंत्रणेन शृगालः प्रसन्नः अभवत्। बगुले के निमंत्रण से शियार सियार प्रसन्न हो गया। अब यहाँ से शुरू करते हैं। यदा शृगालः सायं बकस्य निवासं भोजनाय अगच्छत्। यदा माने जब, ये अव्यय शब्द है। अव्यय शब्द उन्हें कहते हैं जिनके लिंग विभक्ति वचन बदला नहीं करते, जो हमेशा एक ही स्थिति में रहते हैं, उन्हें अव्यय शब्द कहते हैं। तो जब शृगालः सियार सायं शाम को बकस्य निवासम बगुले के निवास पर भोजनाय भोजन के लिए अगच्छत गया। बच्चों, बकस्य में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग है। षष्ठी विभक्ति एक वचन। भोजनाय जैसे बालकाय चतुर्थी विभक्ति का एक वचन। अगच्छत गम धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। और आपको पहले भी बताया है कि लंग लकार का प्रयोग भूतकाल के लिए होता है। तो जब सियार शाम को बगुले के निवास पर भोजन के लिए गया, तदा बकः संकीर्ण मुखे कलशे क्षीरोदनम अयच्छत। तदा माने तब, ये भी अव्यय शब्द है। बका बगुले ने संकीर्ण मुखे संकरे मुख वाले कलशे कलश में या घड़े में, कलश वैसे लोटे को कहते हैं, तो यहाँ पर ये घड़े के आकार का दिख रहा है, इसको कलश कहा है। कलश में क्षीरोदनम खीर अयच्छत दी। यच्छ धातु, यच्छ माने होता है देना, और लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। श्रृगालम च अवदत और सियार से बोला। बगुले ने एक संकरे मुख वाले, आप देख रहे हैं ना यहाँ पे कितना संकरा मुख है इसका, कलश का, तो संकरे मुख वाले कलश में खीर दी और सियार से बोला। अवदत वद धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। बोला, मित्र आवाम अस्मिन् पात्रे सहैव भोजनम कुर्व। मित्र आवाम माने हम दोनों, मित्र संबोधन है, हम दोनों अस्मिन् पात्रे इस बर्तन में सहैव साथ ही, सह प्लस एव दोनों ही अव्यय शब्द हैं, सह भी और एव भी, दोनों को मिलाकर बन गया सहैव। भोजनम कुर्वा भोजन करते हैं। मित्र हम दोनों एक साथ ही इस पात्र में भोजन भोजन करते हैं। बकः कलशात् चंचुआ क्षीरोदनम अखादत। बगुले ने तो कलशात कलश से चंचुआ चोंच के द्वारा क्षीरोदनम खीर अखादत खा ली। अखादत खा, खाद धातु है, खाद माने होता है खाना, और लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। लंग लकार का प्रयोग भूतकाल के लिए होता है। देखो आप यहाँ देख रहे हैं चित्र में कि किस प्रकार जो है बगुला संकरे मुख वाले कलश में खीर खा रहा है। परंतु शृगालस्य मुखम कलशे न प्राविशत, किंतु सियार का मुंह कलश में प्रवेश नहीं कर पाया, यानी सियार कलश में अपने मुंह को नहीं डाल पाया। शृगालस्य में षष्ठी विभक्ति एक वचन, कलशे में सप्तमी विभक्ति एक वचन, यहाँ पर कलशात में पंचमी विभक्ति एक वचन। अतः बकः सर्वं क्षीरोदनम अखादत। अतः इसलिए ये अव्यय शब्द है। बका बगुले ने सर्वं सारी क्षीरोदनम खीर अखादत खा डाली। खाद धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। शृगालः च केवलम ईर्ष्यया अपश्यत। सियार च माने और, और सियार केवलम केवल, च भी बच्चों अव्यय शब्द है, ये हमेशा इसके लिंग विभक्ति वचन नहीं बदलते, हमेशा एक जैसी ही स्थिति में रहता है। केवलम केवल ईर्ष्यया ईर्ष्या से अपश्यत देखता रहा। अपश्यत में दृश्य धातु है, दृश्य माने होता है देखना, और लंग लकार प्रथम पुरुष में रूप बनेगा अपश्यत, और लट लकार में इसके रूप ऐसे चलेंगे पश्यति पश्यतः पश्यन्ति। तो दृश्य धातु है, देखा।
सियार केवल ईर्ष्या से देखता रहा। ईर्ष्यया जैसे बालिकया, तृतीय विभक्ति का एक वचन। शृगालः बकं प्रति यादृशं व्यवहारम् अकरोत्, बकः अपि शृगालं प्रति तादृशं व्यवहारं कृत्वा प्रतीकारम् अकरोत्। सियार ने बगुले के प्रति जैसा व्यवहार किया, अकरोत् में क्री धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। जैसा व्यवहार किया, बका अपि बगुले ने भी, अपि शब्द भी अव्यय, अपि माने होता है भी। बगुले ने भी श्रृगालम प्रति सियार के प्रति तादृशम वैसा ही व्यवहारम व्यवहार कृत्वा करके, कृत्वा करके प्रतीकारम अकरोत् प्रतीकार किया, अर्थात बदला ले लिया। बच्चों, यादृशम जैसा और तादृशम वैसा, ये भी अव्यय शब्द है। उक्तम अपि, उक्तम प्लस अपि कहा गया है, कहा भी गया है। उक्तम माने कहा, कहा गया है, अपि माने भी। आत्म दुर्व्यवहारस्य फलम भवति दुखदम। आत्म दुर्व्यवहारस्य अपने प्रति दुर्व्यवहार का फलम फल दुखदम दुख देने वाला होता है। बच्चों, जब हमारे साथ कोई दुर्व्यवहार करता है तो हमें दुख होता है। तो वही मतलब है कि आत्म दुर्व्यवहारस्य अपने प्रति दुर्व्यवहार का फलम फल दुखदम भवति दुखद होता है। भवति भूधातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन। दुखदम माने दुख देने वाला। आत्म दुर्व्यवहारस्य यहाँ पर षष्ठी विभक्ति एक वचन। फलम माने परिणाम, फल। तस्मात् तो इसलिए सद्व्यवहर्तव्यम मानवेन सुखैषिणा। तो इसलिए सुखैषिणा सुख प्लस ईशिणा, सुख प्लस एशिणा, सुख प्लस एशिणा सुखैषिणा। यहाँ पर ये संधि है, वृद्धि संधि है। एशिणा माने चाहने वाले को, सुख चाहने वाले को, मानवेन मनुष्य को, सुख चाहने वाले मनुष्य को तस्मात् इसलिए सद्व्यवहर्तव्यम अच्छा व्यवहार करना चाहिए। सद माने अच्छा, व्यवहर्तव्यम माने व्यवहार करना चाहिए।
क्योंकि हम यदि अच्छा व्यवहार करेंगे दूसरों के साथ तो दूसरे भी हमारे साथ अच्छा व्यवहार करेंगे। तो इससे हमें कभी दुख नहीं मिलेगा, हमेशा सुख ही मिलेगा। तो सुख ऐषिणा, सुख प्लस ऐषिणा, सुख चाहने वाले व्यक्ति को मानवेन मनुष्य को तस्मात् इसलिए सद्व्यवहर्तव्यम, सद माने अच्छा, व्यवहर्तव्यम माने व्यवहार करना चाहिए। बच्चों, इससे संबंधित प्रश्न है, प्रश्नोत्तर है, इनको अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे आप। एक पदेन उत्तरत, एक शब्द में उत्तर दो। एक पदेन माने एक शब्द में। बकः शृगालाय भोजने किम अयच्छत्, अर्थात बगुले ने सियार को भोजन में क्या दिया, किम अयच्छत्, तो क्या दिया था? क्षीरोदनम, खीर। दूसरा प्रश्न, बकः शृगालाय कीदृशे कलशे क्षीरोदनम अयच्छत्, बगुले ने सियार को कैसे कलश में खीर दी? उत्तर है संकीर्ण मुखे, संकरे मुख वाले। तीसरा प्रश्न, अस्मिन् पाठे कस्य प्रतीकारः वर्णितः, इस पाठ में किसका प्रतिकार वर्णित है? उत्तर है बकस्य, क्योंकि बगुले ने बदला लिया था इसलिए किसका प्रतिकार है? बकस्य, बगुले का। और शीर्षक भी है, देखिए शीर्षक भी है बकस्य प्रतीकारः, बगुले का प्रतीकार अर्थात बदला। चौथा प्रश्न है, आत्मदुर्व्यवहारस्य फलम कीदृशं भवति, आत्मदुर्व्यवहार का यानी अपने प्रति दुर्व्यवहार का फल कैसा होता है? दुखदम, दुखदायक। पांचवा प्रश्न है, सुखैषिणा मानवेन कीदृशं व्यवहर्तव्यम, सुख चाहने वाले मनुष्य को कैसा व्यवहार करना चाहिए? उत्तर है सद्व्यवहर्तव्यम, अच्छा व्यवहार करना चाहिए। सत प्लस व्यवहर्तव्यम, ये दो शब्दों से मिलकर बना है सद्व्यवहर्तव्यम। सत, सत माने अच्छा। तो बच्चों, इन प्रश्नोत्तर को आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। धन्यवाद।